छत्तीसगढ़ के कोरिया में पत्रकार को 2 घंटे की कानूनी कार्रवाई में 8 धाराओं के तहत फंसाया गया है। आपको बता दें कि ऐसा आरोप कोरिया के चर्चा निवासी पत्रकार विकास लाल ठाकुर ने लगाया है। वहीं पत्रकार की पत्नी ने भी थाना प्रभारी और कुछ अन्य स्टाफ द्वारा अपने पति को फंसाने की बात कही है। आरोप लगाते हुए कहा गया कि चर्चा थाना प्रभारी के द्वारा बदले की भावना से प्रेरित होकर 2 घंटे के अंदर 8 धाराएं लगाकर उन्हें जेल भेज दिया गया है, जिसे लेकर कोरिया पत्रकार संघ पुलिस अधीक्षक व पुलिस महानिरीक्षक सरगुजा रेंज को इस बदले की भावना पर हुई कार्रवाई पर ज्ञापन देने जा रहा है। साथ ही पत्रकार के साथ हुई इस बदले की भावना के तहत कार्रवाई पर संबंधित थाना प्रभारी को तत्काल प्रभाव से जिले से हटाने और जेल भेजे गए पत्रकार की रिहाई के लिए ज्ञापन दे रहे हैं और उच्च स्तरीय जांच के साथ पत्रकार को जल्द न्याय नहीं मिलता तो पत्रकार संघ धरना प्रदर्शन के लिए विवश रहेगा। आपको बता दें कि पत्रकार विकास लाल ठाकुर की पत्नी ने भी थाना प्रभारी और कुछ अन्य स्टाफ द्वारा अपने पति को फंसाने की बात कही है। कोरिया से संवाददाता राजू शर्मा की रिपोर्ट।
अपना परिचय दीजिएगा।
मैं राजेश राज गुप्ता, श्रमजीवी पत्रकार कल्याण संघ के जिलाध्यक्ष हूँ, कोरिया जिला का।
अभी भी यह जानकारी मिली है कि एक पत्रकार को विगत 2 घंटे में ही पूरी कार्रवाई करते हुए 8 धाराओं के तहत उसको जेल भेज दिया गया। क्या है और पत्रकार संघ कोरिया का क्या काम कर रहा है इस पे?
सबसे पहली बात तो यह है कि जितनी जल्दीबाजी सौरभ द्विवेदी जी थाना प्रभारी चर्चा ने किया है, हमारा एक पत्रकार साथी दैनिक भास्कर के चर्चा विवेक लाल ठाकुर कुछ दिन पहले चोरी से संबंधित खबर लगाए। खबर लगाने के बाद में उसी के विरोध में भाई जो विरोध किए चर्चा थाना के टीआई, उसी के खिलाफ में उन्होंने 9 धाराएं लगाए हैं और उन्हें जेल भेज दिया गया है। उसी के एक बैठक रखा गया था आज उस सिलसिले में, और बैठक में हम लोग ने आज निंदा प्रस्ताव भी किया है टीआई के खिलाफ, और एसपी साहब को भी आज देना था आवेदन, लेकिन एसपी साहब ने आज कार्यालय बंद होने के कारण आज आवेदन नहीं दे सके। उसके लिए हम लोग कल एसपी साहब को भी आवेदन देंगे और कल आईजी साहब के पास भी हमारा संगठन पूरा जाएगा, पूरे कोरिया जिले के पत्रकार जाएंगे। और आगे की कार्रवाई के लिए हम लोग टीआई को एक अमरण अनशन का भी अपन करेंगे 1-2 दिन में। उसके बाद में उचित कार्रवाई की मांग छत्तीसगढ़ शासन से करेंगे।
ऐसा देखते में आ रहा है कि प्रशासन के द्वारा हमेशा पत्रकारों को प्रताड़ित किया जा रहा है। संघ इसको लेकर क्या करेगा?
संघ पूरा इस पे प्रतिबंध है एकदम वो है, कठोर कार्रवाई करवाएगी, चाहे जो भी हो, जहाँ तक जाना पड़े अपन उनको न्याय दिलाएंगे।
मेरा नाम रूबी देवी है, बांधपाड़ा चर्चा।
कहाँ रहते हैं? आपके पति का क्या हुआ था, क्या करते हैं आपके पति?
मेरे पति प्रेस में हैं और पुलिस वाले उनको बुरी तरह फंसाया है।
हाँ, किस मामले में फंसाए हैं?
मेरे पति सच्चाई पर साथ दे रहे थे और वो बस सच्चाई में साथ दे रहे थे, पेपर में छापे हैं सच्चाई, और उनको पैसा लेने में नहीं बना है, गुंडागर्दी की है मेरे पति के साथ और जेल में ले गए हैं और जेल में ले गए हैं और उनके साथ बुरी बुरी तरह से टॉर्चर किया है।
हाँ,
मेरे पति एक बूंद शराब नहीं पिए थे और उनको पूरा शरीर पर से शराब उझल के और पूरा मुंह में कपड़ा कोच के उनको पीटे हैं। मेरे से पासवर्ड फिर फ़ोन किए।
कौन मारा है?
ये सौरभ द्विवेदी,
कहाँ के हैं प्रभारी?
ये प्रभारी हैं यहाँ के, चर्चे के हैं।
अच्छा,
उनका घर पड़ता है बी टाइप। नवीन तिवारी भी हैं, दोनों मिले हुए हैं और फंसाए हैं उनको बुरी तरह।
अच्छा,
कहे कि मैं ट्रांसफ़र होऊंगा तो इनको ज़िंदगी लाइफ बर्बाद कर दूंगा, मैं बाल बच्चे को नहीं छोड़ूंगा, सब पूरी तरह दम लाइफ बर्बाद कर दूंगा मैं।
ये कौन बोल रहा था?
ये सौरभ द्विवेदी बोले हैं।
तो इसके बाद आप क्या करेंगी, कार्रवाई क्या कर रही हैं?
कार्रवाई, मेरे पति का इंसाफ चाहिए, सच के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए।
मैं नीरज गुप्ता, वरिष्ठ सामाजिक कार्यकर्ता हूँ चर्चा का, और चूंकि वहाँ का स्थानीय निवासी हूँ इसकी वजह से मैं पूरे घटनाक्रम से अवगत हूँ। जानबूझकर टीआई चर्चा के द्वारा लोकतंत्र के चौथे स्तंभ पर प्रहार करते हुए जानबूझकर छत्तीसगढ़ पुलिस की छवि को धूमिल किया गया है और मनगढ़ंत साजिश रच कर विकास लाल ठाकुर, एक पत्रकार जो कि पूरी तरह निर्दोष है, उसे कई धाराओं के तहत जेल दाखिल कराया गया, जबकि न तो वह आदतन अपराधी था, न तो उसके विरुद्ध किसी प्रकार का जुर्म दर्ज है। इसके बावजूद एक सामान्य आदमी, यह जांच का विषय है, किसी टीआई के घर के अंदर कैसे जा सकता है। इसके अलावा विकास लाल ठाकुर का यह भी कहना है कि मेरे मोबाइल में पूरी बातें रिकॉर्ड की हुई हैं, घटनाक्रम का उल्लेख है, घटना का पूरा वीडियो बना है, पुलिस उसको जब्त कर लेती है, उसके बावजूद नहीं दिखाती है। कुल मिला के यह जो कृत्य है बहुत ही निंदनीय है और हम सब यही चाहते हैं कि इसको इस उच्च स्तरीय जाँच हो, पूरी पारदर्शिता शासन के सामने आए और दोषी व्यक्ति के ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.